नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा best short strangle adjustment strategy without chart reading and technical analysis. इस स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करने के लिए कोई भी तरीके की chart reading और technical analysis आपको जरूरत नहीं है। इस ट्रेड को आपको लेना है थर्सडे को नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीकली की एक्सपायरी में सुबह 10 बजे। ये जो स्ट्रैटेजी है आपको बहुत ही अच्छा बाई वीकली बेसिस में प्रॉफिट बना के देगा विदाउट एनी रिस्क। तो जान लेते हैं लेक्स, तो आपको सेल करना है one lot call option next to next week की एक्सपायरी में प्रीमियम प्राइस जहां पे आपको मिल रहा है थर्टी रुपीज का, और आपको फिर पुट ऑप्शन सेल करना है नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में जहां पे आपको प्रीमियम प्राइस मिल रहा है थर्टी रुपीज का। अभी बात कर लेते हैं एडजस्टमेंट का। तो एडजस्टमेंट काफी सिंपल है। अगर प्रीमियम जो है डबल हो जाता है, यानी आपने थर्टी का बेचा है, कोई भी साइड में अगर प्रीमियम थर्टी से सिक्सटी हो जाता है, आपको उस साइड को क्लोज करना है और आपको सेल करना है फोर्टी की प्रीमियम। अगर आपने एक बार किए वाला स्टेप कर लिया, अगर जो 40 वाला प्रीमियम है 80 रीच कर जाता है, तब फिर से आपको क्लोज करना है और फिर से आपको प्रीमियम प्राइस जहां पे 40 में मिल रहा है वहां पे आपको सेल कर देना है। और लास्ट में अगर ये सब हो जाए, दो दिन एक्सपायरी के पहले आपको बाय करना है one lot 50 points inside on both side, ताकि आपका जो ट्रेड है वो लॉस फ्री भी बन जाए। तो अभी चलते हैं स्टॉक मॉक में और मैं आपको इसका बैक टेस्टिंग करके दिखा देता हूं। तो इसका हम लोग बैक टेस्टिंग करते हैं फरवरी मंथ की सेकेंड वीक में। तो फिफ्टींथ ऑफ फरवरी को सुबह दस बज के इस ट्रेड को हम लोग लेते हैं निफ्टी में। तो फिफ्टीन फरवरी का नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी होता है ट्वेंटी नाइन्थ फेब, तो वो सिलेक्ट कर लेते हैं। अभी थर्टी रुपीज़ का प्रीमियम हमको पुट साइड में जो है मिल रहा है ट्वेंटी थाउजेंड नाइन फिफ्टी पे, तो वहाँ पे हमने एक लॉट पुट ऑप्शन सेल कर दिया और नीचे ऊपर की तरफ आया कॉल साइड में तो हमें मिल रहा है यहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे, तो यहाँ पे हमने एक लॉट कॉल सेल कर दिया। अभी इसको एक एक करके आगे बढ़ाते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो प्राइस है अभी भी डबल नहीं हुआ है, कॉल साइड जो है अभी भी फिफ्टी रुपीज़ पे है। अगला दिन देखते हैं अभी भी डबल नहीं हुआ है। यहाँ पे देखते हैं ट्वेंटियथ फेब को भी डबल नहीं हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट फेब को जो है ये जो है डबल हो गया है, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में आ गया है ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड वाला कॉल ऑप्शन। तो इसको हमें यहाँ पे क्लोज करना है और हमें क्या करना है, फोर्टी रुपीज़ के आसपास जो है कॉल ऑप्शन को बेचना है। तो फोर्टी में तो हमें यहाँ पे नहीं मिल रहा है, फोर्टी फाइव में मिल रहा है और thirty six, forty four point nine और थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री में मिल रहा है। तो थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री वाला हम यहाँ पे सेल कर देते हैं। फिर से आगे देखते हैं कि इनमें से कोई भी जो है डबल हो रहा है कि नहीं। सो थर्टी सिक्स रुपीज़ में हमने बेचा है तो सेवेंटी टू तक हमको यहाँ पे देखना पड़ेगा। ट्वेंटी सेकेंड को फिर से मार्केट वापस आ गया, ट्वेंटी थर्ड को जो है मार्केट फिर भी सेम पोजीशन में है, ट्वेंटी सिक्स्थ यहाँ पे आ गया है मार्केट अभी भी जो है सेम पोजीशन में, कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ है। ट्वेंटी सेवेंथ आ गया है ट्यूसडे को, यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ है और मार्केट वही का वही है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला है, दो दिन पहले एक्सपायरी ट्वेंटी नाइन को है, तो दो दिन पहले आपको क्या करना है, इनसाइड में जाना है, जहाँ पे भी आपने यहाँ पे सेल किया था, तो ट्वेंटी थाउजेंड नाइन फिफ्टी आपने पुट ऑप्शन सेल किया था, ट्वेंटी वन थाउजेंड में आपको बाई कर देना है वन लॉट। और इस तरफ भी आपने ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवन फिफ्टी में सेल किया था, तो ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आपको बाई कर लेना है। जैसे आप बाई करते हो देख सकते हो पूरा आपका जो ट्रेड है वो लॉस फ्री बन जाता है। तो यहाँ पे हम आगे तक जाते हैं और यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ फेब को दस बजे आप देख सकते हो मार्केट पूरी तरीके से लॉस फ्री बन गया है और आपको अराउंड टू पॉइंट एट परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है बाई वीकली में, जो कि काफ़ी अच्छा है। मार्जिन जो है काफ़ी कम आपको यहाँ पे लग रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको एंड तक लेके जाता हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हो टू पॉइंट एट परसेंट आपका प्रॉफिट है। तो अभी एक और मैं आपको बैक टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ फरवरी मंथ की स्टार्टिंग में। तो फर्स्ट ऑफ फरवरी को यहाँ पे सुबह दस बजे इसका बैक टेस्टिंग करते हैं निफ्टी में फिफ्टींथ फरवरी की एक्सपायरी के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी रुपीज़ लगभग जो है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी रुपीज़ लगभग आपको नहीं मिल रहा है, तो ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड में ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ आपको मिल रहा है, तो ये हमने सेल कर दिया। और नीचे की तरफ अगर आए तो ट्वेंटी टू थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास ट्वेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड में आपको थर्टी टू रुपीज़ मिल रहा है, तो ये हमने सेल कर दिया। तो यहाँ पे एक एक करके अभी आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे डबल हो रहा है कि नहीं कोई भी साइड पे। अभी तक तो मुझे नहीं दिखा। यहाँ पे मार्केट जो है बिल्कुल स्टेबल है। तो यहाँ पे मैं एक एक दिन करके आगे जाता हूँ और हमें जो है आगे जाना है थर्टीन तक। थर्टीन तक पहुँच गए हैं, मार्केट वही का वही है। तो हमें क्या करना है, इनसाइड में बाई करना है। ऊपर जाते हैं पुट साइड में, इनसाइड फिफ्टी पॉइंट्स में बाई कर देते हैं, नीचे जाते हैं और इनसाइड में हम लोग बाई कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो फिर से आपका ट्रेड जो है नो लॉस ट्रेड बन गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थर्सडे को आपको अराउंड सिक्स पॉइंट टू परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है इस ट्रेड में। तो ओवरऑल फरवरी में सिक्स पॉइंट टू परसेंट और फर्स्ट टू वीक्स में और सेकेंड वीक में आपको टू पॉइंट एट परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है। तो अभी मैं आपको मार्च में भी करके इस ट्रेड को दिखा देता हूँ। तो फिफ्टींथ मार्च की जो एक्सपायरी है तो फेब ट्वेंटी नाइन को हमको लेना है सुबह दस बजे। फोर्टीन मार्च की जो एक्सपायरी है उसके लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन्थ फेब को थर्टी रुपीज़ हमें मिल रहा है twenty one thousand one fifty put option में, तो इसको हम लोग सेल कर देते हैं। और फिर अगर नीचे आते हैं तो लगभग twenty two thousand eight fifty को यहाँ पे सेल कर देते हैं। यहाँ पे हम लोग जल्दी से जल्दी इसको आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 57 तक मार्केट आ गया था, पर फिर भी हम यहाँ पे एडजस्टमेंट नहीं करेंगे क्योंकि 64 नहीं ब्रीच हुआ है। जो 32 में आपने सेल किया है तो जब तक डबल नहीं होगा हमें कुछ एडजस्टमेंट नहीं करना है। तो इसको आगे लेके जाते हैं। यहाँ पे जो है 12 तारीख आ गया है, तो हमें यहाँ पे इनसाइड में बाई कर लेना है 50 पॉइंट्स अवे पुट और कॉल साइड में। तो जैसे ही बाई कर लिया, यहाँ पे भी आपका जो है नो लॉस ट्रेड ये भी बन गया है। सिक्स परसेंट के अराउंड आपको यहाँ पे भी प्रॉफिट मिल रहा है। तो आशा करता हूँ ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया Premium Strategies जानना है जो कि वर्किंग पीपल के लिए बहुत ही बढ़िया है, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।